खबरक हरगोन से जिले के बिस्टान थानाक शेत्र के ग्राम आवली में एक ही परिवार की दो महिलाएं खेत से लोटते समय नदी पार करते हुए हाथसे की शिकार हो गई ग्रामीरों ने इस हाथसे के बाद प्रशाशन के खिलाफ नाराजगी भी जताई है उनका कहना है गाओं में लंबे समय से नदी पर पुल की वो मांग कर रहे हैं लेकिन सुनवाई नहीं हुई नतीजितन जान हथेली पर रखकर लोग खेतों तक पहुँचते हैं मिली जानकारी के अनुसार आवली, निवासी, मीरत, पतिहेम, जिठानी और सगूर असाल, देवरानी, 48 वर्ष अपने खेत से काम करके लोट रही थी इसी दोरान इंद्रावती नदी पार करते समय दोनों के पैर फिसल गया और वो तेज भाव में बह गई ग्रामीनों ने जब तक दोनों को देखा और उन्हें निकाला वो दम तोड़ चुकी थी चिलास्पिताल में उनका पोस्ट मॉटम कराया गया है दो महिला है एक साथ डूबी और गाउं वालों ने बचाने का भी परियास किया दो तीन लोग वहां पर मोजुद थे वह लेकिन बुजूर का आदमी थे और परियास किया वागी नहीं बच पाए और पांच किलोमेटर नीचे पेनपूर गाउं है देनपूर के नीचे मतलब देन में उमरखली के पेले वहां धूनडा हमने और मिले और सरी हर साल की समस्या रहती है जब भी बारिज होती है वहां दो चार मकान भी बने वे टपरी जो खेत में काम करते हैं लोग वो खेत वाले भी वही रहने लग गए हैं तो उनको भी आने ऐसे इसेया रहती है कहीं बार पसू विह हमारे बह जाते हैं और दो मोते इसके पहले भी मतलब फांत-साight साल हो गया होगा एक dobrze गला नामसे आदमी था वह ही इसे ही बहके मरा पिदिश्त सम्थता मतलब हर बारिस में एक-दो हास्य होते ही होते हैं अभी पारिष होब में मतलब पाणी भी होगा नजी में ? यह मईरा एकी परिवार की थी ? नीजिया हिए लेकिन को की कार वाईए नहीं हुआ हि अभी तक क्या नाम था इनका मोरज भाई को शकु भाई का खेट में गयते हैं क्या नाम है आपका मेरा आश्वक पावार है आप कोन हुँ उनके में गाउं काई हूं और मेरे भी परिवार के मतलब जादी लगती है मेरू